Hello friends, good morning. मैं हूं MJ. आज सुबह मैंने अपने जितने भी रोज़ेस की Pruning की थी वो सारे रोज़ेस के ऊपर मैंने शावरिंग कर ली है। और आज सुबह जैसे मैं आया, मेरे प्लांट जो सॉइल थी वो सॉइल के अंदर हल्का हल्का सा ड्राइनेस क्रिएट हो रहा था, तो मैंने फिर से उसके अंदर वाटरिंग कर दी। मेरे सिंडर वाले रोज़ेज़ या तो हमारे मिट्टी वाले रोज़ेज़, सब में सेम प्रोसेस मैंने फॉलो किया है। और आज की वीडियो फ्रेंड्स ये टॉपिक पे रहेगी कि Pruning के बाद अगर आपने प्लांट के अंदर कुछ ऐसी मिस्टेक की जिसकी वजह से आपके प्लांट के ऊपर ब्लाइंड शूट्स आ सकती है, साथ में आपके प्लांट के ऊपर पेस्ट अटैक बहुत ज़्यादा हो जाएगा। जैसे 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 कि देख रहे ये जो बर्ड एरिया है, ये जैसे फूटना स्टार्ट हो जाएंगे उसके बाद आपके प्लांट के ऊपर पेस्ट अटैक भरपूर हो जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ जो कल की वीडियो में मैंने बताई थी, सॉइल के अंदर मॉइस्चर का मेंटेन होना। देखिए, सॉइल के अंदर ओवर मॉइस्ट, सॉइल को ओवर मॉइस्ट भी नहीं करना है, सॉइल को बहुत ही लो वाटरिंग भी नहीं करनी है, मीडियम वाटरिंग चलनी चाहिए जब तक आपके प्लांट के ऊपर से नए शूट्स डेवलप नहीं होता हो जाती। और जैसे जैसे फ्रेंड्स ये लीव्स में कन्वर्ट होते हैं, प्लांट के अंदर और ज़्यादा ग्रोथ स्टार्ट होती है, उसके बाद मॉइस्चर लेवल धीरे धीरे मेंटेन करते रहिए, ज़्यादा करते रहिए। इससे प्लांट के ऊपर जो भी नए शूट्स होंगे वो ब्लाइंड शूट्स नहीं निकलेंगे। अगर आपने मॉइस्चर लेवल धीरे धीरे नहीं बढ़ाया और प्लांट को जितना मॉइस्चर चाहिए उतना मॉइस्चर उसको नहीं मिलता है, तो बाद में आपका जो प्लांट है वो ब्लाइंड शूट्स मार सकता है। तो सबसे पहले जिस दिन आपने Pruning की उस दिन से धीरे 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 करके पानी बढ़ाते जाइए। जैसे जैसे आपको लगता है कि प्लांट के ऊपर ग्रोथ स्टार्ट हो रही है, वैसे वैसे आपको वाटरिंग बढ़ाती जानी है। और अगर आप बहुत ही ज़्यादा भी पानी दे दोगे, सपोज़ आपने जिस दिन Pruning की है उसी दिन आपने बहुत ही भर के पानी दे दिया, तो उससे भी एक प्रॉब्लम हो सकती है, वो है dieback की, क्योंकि ओवर मॉइस्ट सॉइल भी प्लांट के रूट सिस्टम को ख़राब कर सकती है, प्लांट की ब्रांचेस को ख़राब कर सकती है, क्योंकि अभी प्लांट के ऊपर लीव्स ही मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से वो इतना मॉइस्चर को अपटेक कर पाए। तो इसीलिए हमेशा देख के वाटरिंग करिए। अभी प्लांट की वाटरिंग की रिक्वायरमेंट कम है, जैसे जैसे इसके नोड एरियाज डेवलप होते जाएंगे वैसे वैसे आपको इसके अंदर वाटरिंग ज़्यादा करते जाना है, यानी कि मॉइस्चर लेवल उसको मेंटेन करते जाना है, उससे ज़्यादा धीरे धीरे मॉइस्चर लेवल मेंटेन करते जाइए। तो ये बैलेंस आपको मेंटेन करके चलना है जब तक आपके प्लांट के ऊपर सारे लीव्स डेवलप नहीं हो जाते। जब सारे लीव्स डेवलप हो जाते हैं तब भरपूर पानी दीजिए प्लांट को, अच्छी तरह पानी दीजिए और हमेशा मिट्टी के अंदर और सिंडर के अंदर मॉइस्चर लेवल मेंटेन करके चलिए, आपका प्लांट कभी भी ब्लाइंड शूट्स नहीं मारेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पेस्ट अटैक। पेस्ट अटैक दो रीज़न से हो सकते हैं, ये दोनों रीज़न आपको कंसिडर करनी होगी। दोनों में से एक गलती भी आपने कर ली तो बाद में आपके प्लांट के जो भी नए शूट्स निकलेंगे वो टोटली फेल हो जाएंगे, यानी कि उसके ऊपर thrips attack इतना सारा हो जाएगा कि आप कंट्रोल करके थक जाओगे।
तो कोई भी इंसेक्टिसाइड स्प्रे कर लीजिए, वो thrips आसानी से नहीं जाएगा। और फाइनली आपका जो प्लांट को जो आप, आपका जो टाइमिंग रहता है, जो आपको ब्लूम्स चाहिए, जो दिन पे जो टाइम पे आपको ब्लूम्स चाहिए, वो ब्लूम्स नहीं दे पाएगा प्लांट, आपकी टोटल मेहनत ख़राब हो जाएगी। तो मिस्टेक क्या है मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहली मिस्टेक ये है फर्टिलाइजेशन। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप फर्टिलाइजेशन बहुत ही जल्दी स्टार्ट कर दोगे और ख़ास करके nitrogen based fertilizer, nitrogen based fertilizer में बैलेंस एनपीके हो गया, कैल्शियम नाइट्रेट हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चीज़ है। अगर आप Pruning के बाद या तो Pruning से पहले ये फर्टिलाइज़र का एप्लीकेशन करते हो, देखिए कैल्शियम नाइट्रेट बहुत लोग सजेस्ट करते हैं, लेकिन मैं कभी भी आपको कैल्शियम नाइट्रेट ये स्टेज में सजेस्ट नहीं करता, क्योंकि कैल्शियम नाइट्रेट की वजह से जो भी नए शूट्स तो आपके फटाफट डेवलप होना शुरू हो जाएंगे, लेकिन प्लांट के ऊपर thrips attack इजीली लगना शुरू हो जाएगा। बहुत सारे पेस्ट लगेंगे और इंसेक्टिसाइड आप स्प्रे कर करके थक जाओगे, लेकिन वो कंट्रोल में नहीं आएगा। तो ये स्टेज पे कैल्शियम नाइट्रेट यूज़ नहीं करना है। चिलेटेड कैल्शियम यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कैल्शियम की वजह से आपके प्लांट के ऊपर बड्स जो है, लीव्स है, वो ख़राब नहीं होंगे। लेकिन कैल्शियम नाइट्रेट स्प्रे करोगे, क्योंकि उसके अंदर नाइट्रेट आता है, वो है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन अगर ज़्यादा दोगे प्लांट को, जो भी नए शूट्स तो निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन नाइट्रोजन की वजह से thrips इजीली वो नए शूट्स को डैमेज करना स्टार्ट कर देगा। तो कभी भी नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर्स अभी मत दीजिए, जैसे कि कैल्शियम नाइट्रेट हुआ, तेरह जीरो पैंतालीस हुआ, उन्नीस उन्नीस हुआ। ये नाइट्रोजन जिसके अंदर नाइट्रोजन का कंटेंट है, जो फर्स्ट नंबर है, जैसे कि उन्नीस उन्नीस उन्नीस, उसमें से फर्स्ट नंबर है नाइनटीन, वो ज़ीरो रहना चाहिए। जैसे कि जो फर्टिलाइज़र मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ वो है ज़ीरो बावन चौंतीस, जिसके अंदर नाइट्रोजन ज़ीरो है, फिफ्टी टू फॉस्फोरस है और थर्टी फोर पोटेशियम है। पोटेशियम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये स्टेज पे, क्योंकि प्लांट की इम्यून सिस्टम को हमें मजबूत करना है। तो दो तीन दिन के बाद मेरी फर्टिलाइजेशन की वीडियो आएगी जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन ये मिस्टेक बिल्कुल भी मत करिए, जैसे कि बहुत सारे लोग कर देते हैं, Pruning करते हैं, उसके बाद कैल्शियम नाइट्रेट का स्प्रे कर देते हैं या तो मिट्टी में दे देते हैं। इससे आपके प्लांट के ऊपर thrips का अटैक ईजिली होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब ये तो फर्टिलाइज़र की बात हो गई कि कौन सा फर्टिलाइज़र आपको नहीं देना है जिसकी वजह से पेस्ट अटैक ज़्यादा ना हो, लेकिन फिर भी आपके प्लांट के ऊपर पेस्ट होने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहेंगे, जैसे कि thrips आपके प्लांट के ऊपर ईजीली लग सकते हैं जैसे ही नए शूट्स बाहर निकलेंगे। तो उसके लिए आपको इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना है। इंसेक्टिसाइड में आप रोगोर इंसेक्टिसाइड ले ले सकते हो, एमिडाक्लोप्रिड ले सकते हो, और इससे भी अच्छे इंसेक्टिसाइड आते हैं जिसका नाम मैंने आपको ये स्क्रीन पे मेंशन किया है। उसके ऊपर सेपरेट एक वीडियो मैंने बनाई है, तो वो वीडियो आप देख लीजिए कितनी क्वांटिटी में वो डोजेज लेना है। लेकिन ये वीडियो में मैं आपको एमिडाक्लोप्रिड और जो एमिडाक्लोप्रिड और रोगोर ऐसे इंसेक्टिसाइड ही सजेस्ट करूंगा। वैसे तो बहुत सारे इंसेक्टिसाइड हैं, लेकिन कोई भी एक अच्छा THRIPS से रिलेटेड इंसेक्टिसाइड आप परचेज कर लीजिए और वो इंसेक्टिसाइड का आपको स्प्रे करना है। अब जैसे कि फ्रेंड्स कल हमने फंगीसाइड का स्प्रे किया था, तो आज शाम को हमें इसके ऊपर केमिकल इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना है। केमिकल इंसेक्टिसाइड में रोगोर या तो एमिडाक्लोप्रिड हम एक एम एल ले सकते हैं, एक लीटर पानी में मिक्स करके हमें अपने प्लांट के ऊपर शाम को स्प्रे करना है आज के दिन। और इसके तीन चार दिन जाने दीजिए, चार दिन के बाद फिर से आपको प्लांट के ऊपर स्प्रे करना है। ये चार से पाँच दिन के इंटरवल में ये स्प्रे चलते रहने चाहिए, यानी कि इंसेक्टिसाइड का स्प्रे चलते रहना चाहिए और बाद में फंगीसाइड का स्प्रे चलते रहना चाहिए। जिस दिन आपने फंगीसाइड किया उसके नेक्स्ट दिन आप इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करिए और शाम को ही करिए जब आपके यहाँ शावरिंग वावरिंग सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है। अब अगर आप सुबह करोगे तो बाद में शावरिंग करोगे तो इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड धुल जाएगा, तो इसीलिए शाम के वक्त ही इंसेक्टिसाइड एंड फंगीसाइड का स्प्रे करिए। तो बस ये दो चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है Pruning के ठीक नेक्स्ट दिन से। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है शावरिंग। शावरिंग आप दिन में तीन से चार बार करते रहिए, आपका प्लांट बहुत ही जल्दी शूट्स मारेगा। कोई भी कैल्शियम वैल्शियम देने की ज़रूरत नहीं है, कोल्ड कैल्शियम नाइट्रेट देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप अपने प्लांट के ऊपर शावरिंग रेगुलरली करते रहोगे, प्लांट अपने आप ही फटाफट शूट्स निकालना स्टार्ट कर देगा। और मिट्टी का मॉइस्चर लीव्स के अकॉर्डिंग आपको मेंटेन करना है। जैसे जैसे नोड्स एरिया डेवलप होते हैं वैसे वैसे मॉइस्चर लेवल ज़्यादा होना चाहिए। अभी मॉइस्चर लेवल कम होना चाहिए क्योंकि अभी लीफ एरिया नहीं है। जैसे जैसे लीफ एरियाज डेवलप होंगे मॉइस्चर लेवल वैसे ही बढ़ेगा। तो ये दो चीज़ खास करके ध्यान रखिए, आपके जो रोजेज़ है Pruning के बाद बहुत ही अच्छे ग्रोथ करेंगे। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।